साधरन से शहरी परिवेश में पली बड़ी आम लडकियों की तरह ही एक लडकी है कश्मीर की बिस्माकाजी मगर बाकियों से ये कुछ खास है क्योंकि उनकी काम्याबी की कहाने कुछ अलग है बिस्मा काजी बच्पन से ही स्कूल की टॉपर रही बी इलेक्टोनिक्स इंजीनियरिंग में गूल्ड मैडलिस्ट रही साथ ही अपनी फेलिंग्स को खूबसुरत पेंटिंग के जरीए उकेर ना कोई उनसे सीखे साल 2017 से पहले श्रीनगर में अपने घर आसपडूस साथ ही सहीलियों में बस यही उनकी पहचान थी लेकिन जून 2017 में यूपियस्टी डिजर्ट में नाम आने पर गूल्ड मैडलिस्ट इंजीनियर बिस्मा काजी की पहचान बदल गई तब कश्मीर की वादियों में हर कोई जानने को उत्सुक था कि कौन है विस्मा काजी आपको बताते हैं विस्मा काजी की पूरी कहाने आज वही विस्मा काजी बतोर आईपियस देश की राज़धानी दिल्ली में कमान संभाद चुकी है AGMDU कैडर से दिल्ली में कश्मीर की पहली लेडी आईपियस है नेशनल पुलिस अकैदमी हैदरबाद से ट्रेनिंग के बाद 25 सतंबर को पहली पोस्टिंग बतोर ACP सभाश प्लेस तैनाती मिली है काम्याबे के इस उचे मुकाम तक पहुशना बिसका काजी के लिए कितना चालेंजिंग रहा और ऐसे तमाम अंच्वे पहलू उनके जीवन में आया जिसका हुनोंने बड़े ही संघर्षों के साथ सामना किया बिसमा काजी इसके मताबक वो कश्मीर के श्रीनगर की है बहन इंजिनियरिंग की पढ़ाई कर रही है 2014 में कश्मीर यूनिवर्सिटी से बी गोल्ड मैडलिस्ट कम्लीट किया मादा बिता अदर्ष है घर में बेटा बेटी जैसा भेदाव कभी नहीं देखा और पेरिंट्स ने हैर एजुकीशन को हमेशा से ही प्रात्मिकता दी और यही कारण रहा कि बेटी ने महनत से पढ़ लिखकर इंजिनियरिंग में गोल्ड मैडल हासल किया एक दिन माँ ने कहा कि इंजिनियर बनकर प्राइवेट सेक्टर में अच्छा पैकेज बन सकता है लेकिन पबलिक की सेवा नहीं इसलिए यूपीसी की तैयारी करो माँ की तरफ से मिला विचार जिन्दगी बन गया साल 2015 में पहली बार यूपीसी में जाने के बारे में अकेली दिल्ली आई तबना मन्जिल तैशुदा थी न रास्ते मकमल थे खुद की शमता को परखने के लिए सिवल सर्विस की तयारे के लिए जामिया में एक ओरियंटिड कोर्स अटेंट किया था बेसिक नॉलेज मिली वापस श्रीनेगर लोट गई घर में रहकर अपने दमखम पर बिना कोचिंग लिए तयारी शिलू की उन दिनों श्रीनेगर में शटडाउन था ना इंटरनाट ना हालात कश्मीर उनिवसिटी में जिस दिन एक्जाम था बहार शटडाउन रोट जाम पेट्रोड पंपी बन थे उस दिन पापा ने जैसे तैसे गाली से एक्जाम सेंटर पहुचाया उन दिनों विपरित हालातों को लांगते होए प्री मैंस और इंटरव्यू को क्रॉस किया और जून 2017 की एक शाम इंटरनेट बन था हर खबर से बेखबर उस रात खाने की तयारी चल रही थी तब दिल्ली जामिया से मेरी फ्रेंड का कॉल आया कि यूपिस से रिजर्ट आ गया है एक सो पंधरवी रेंक है मा पापा और हम सभी की आँखों में कुशी क्यास हो थे सोच लिया था आईएस ना सही आईपिस बनकर सिवा करूंगे हैदरबाद नैशनल पलिस अगादमे में ट्रेनिंग से भी बहतर परफॉर्मेंस के लिए ट्रॉफी मिले महीं से सीनियर का सपोर्ट ऐसा मिला कि लगा ही नहीं कि मैं अपने परिवार से दूर हूं आईपिस पाउट के बाद शहदरा जिले के थानों में ट्रेनी रही सीनियर्स ऑफिसर और स्टाफ ने पुलिस फ्रैक्टिकल दिया लगी हूँ कि आईपिस बनकर पहली पोस्टिंग नौथ वेस्ट डिस्रिक्ट डी सीपी विजियनता आरिया हमें की गाइडेंस पे मिली तो आखितकार माता पिता के सहयोग से और अपनी महनत के बलपन उन्होंने ऑफिसर बनकर दिखाया और पर सीनियर के सपोर्ट से एक बहतरीन आईपिस बनी कई अच्छे केसिस पर भी उन्होंने काम किया जिनमें से केस है जहां बीते दिनों आट साल की एक किड़ने पर बच्छी को उन्होंने अपने परिवार के पास वापस बहुच आया और उनके इन कामों को देखकर दिल्ली के अलग लगे का इलाकों से बहुत सी लड़किया उनसे मिलने पहुचती है और पूछती हैं कि बिना कोचिंगे कैसे तयारे की जाए और कैसे अपने सपनों को सच किया जाए आप देख रहे हैं घमासान.com और भी नियूज अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें